सोलन में परवाणु शिमला पोरलेंग की खुदाई चल रही है इस खुदाई के दौरान लोग तक चकित रह गए जब यहां एक पेड़ का जिवाश में मिला पुगर विपग्याने कुरितेश वारे जब रबॉन बैपास से गुजर रहे थे जहां पोरलेंग का काम चल रहा था उनकी नजर चटानों पर पड़ी तो उन्हें चटानों की परत में एक पेड़ के जिवाश में नजर आई उन्होंने इसका निरिक्शन किया और पाया कि यह लगबग दू कडूर साल पुराना पेड़ का जिवाश में है यह बहुत एक देख रहे हैं यह यह जीज है यह बहुत ही रिमाकिबल यह फॉसल प्रिजर्वेशन होई है पेड़ की यह कम से कम एक मीटर के कि तो इसकी डाय मीटर है और दस फूट से ज्यादा यहां पर इसकी हमारे को प्रिजर्व लेंथ नजर आ रही है भूगर विवाग्यानिक की माने तो यह किसी दो करोड साल पहले प्रिजर्वी पर पाये जाने वाले पेड़ का जिवाश्म है उन्होंने बताया कि यह पेड़ आज नहीं पाया जाता लेकिन दो करोड साल पहले उसका अस्त्त्त्त था उन्होंने कहा कि इस जिवाश्म के अध्यान से हम दो करोड साल पहले पाये जाने वाले बनस्पत्यों के बारे में जान पाएंगे साथी हमें दो करोड साल पहले के बनस्पत्यों के विकास की जानकारी भी मिलेगी और ये जानकारी धूगर वार बनस्पती वेग्यान के वेग्यानिकों और शात्रों के अध्यन में सहायक होगी रितिश का मानना है कि सरकार को दो करोड साल पुराने जिवाश्म को सन्रक्षित करने की तरफ पहल करना चाहिए और ये जिवाश्म यहाँ परेटन को बढ़ाने में मदद करेगा इससे एक बात साबित यहाँ पर जरूर होती है कि अगर यहाँ पर परेटक आते हैं वो यहाँ के मनोरल ग्रिश्य को तो अपने आप देखी सकते हैं साथ में दो क्रोड वर्श पुराना जो फॉसिल है वो भी उनकी जानकारी को इसाफा कर सकता है कैमरा में अशोक शर्मा के साथ कीरती कोशल एटीव निव्स सोलन